गाईज अगर आप पिछले साल याने की 2020 आन में या फिर इस साल की स्टार्टिंग में कोई भी मूबाइल खरीदे होगे तो उसमें आपको जरूर से गूगल डायलर देखने को मिलेगा और यह जो गूगल डायलर है कुछ ऐसा ब्लू कलर दिता है और यह जो गूगल डायलर ह अगर आपकी मूबाइल में प्रेजेंट है तो आपको यह वाला साउंड तो जरूर सुनाई दिया होगा जब भी आप किसी का कॉल रेकॉर्डिंग करने जाते हो तो और अगर नहीं सुनाई दिया है तो सुनने का अलत द्यालो क्योंकि यह वाला साउंड अपको हर टायम सुनाई देगा जब भी आपको खुप चुपके रेकॉर्डिंग करने जाते हैं उसको भी आराम से सुनाई देगा तो यहाँ पर आपका जो plan था call recording करने का यह तो पूरा चौबट हो गया तो अगर आप इस problem को solve करना चाहते हो और किसी का भी call silently record करना चाहते हो जो कि यहाँ पर इंडिया में बहुत ज़्यादा जरूरी है यहाँ पर बहुत सारे scam होता है और fraud होता है जो की mobile phone के थू होता है calling के थू तो यहाँ पर इस case में आप इस call को record कर सकते हो और proof की तोर पर police station में दे सकते हो ताकि आपका case जो stronger हो सके तो यहाँ पर यह जो चीज़ यहाँ पर आप कर सकते हो और यहाँ पर यह जो process है बहुत ही easy process है कोई difficulty यहाँ पर नहीं है तो यह जो processes को सभी लोग यूज़ कर सकते हो और अपनी mobile phone में silent call recording को on कर सकते हो जनरले आपको YouTube में जो वीडियो मिलेगा अभी available उसमें आपको बताय जाएगा कि आपका जो call recording है उसको अगर on करना चाहते है तो उसके लिए आपको कोई दूसरा ROM इंस्टोर करना पड़ेगा आपको mobile को bootload को unlock करने के बाद या फिर आपकी mobile को root करना पड़ेगा कोई दूसरा application को इंस्टोर करने के लिए तो यह सारा चीज़ आपको बताय जागा जो की बहुत difficult है और normal consumer है उनके लिए बहुत difficult हो जाता है इसके साथ साथ अगर आप इस चैनल में नहीं हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और इस वीडियो को like and share भी जरूर कर देना नीचे रिट बटन दिया गया है आपर जाके इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो चले लिए इस वीडियो शुरू करते हैं इसका call आप recording करना चाहते हो तहीं यहां पर मैं इसको directly आपको एक डेमो कर कर सकते हो में क्रूटीक्व करता हो तो तो के मीलता है यहां पर यहां पर मैं यहां पर आपको बताया गया कि this call is now being recorded और यहां पर जब इस call को रिकॉर्डिंग करना बंद करो तब भी आपको एक अनौन्समें तो यहां पर यह सब जीज़ आपको देखने को मिलता है तो यहां पर इस प्रॉब्लम को मैं सॉल्ब करने बाला हूं तो इस प्रॉब्लम को यहां पर उपर वाला जापसन देखने को मिलेगा यहां पर टूफोंड डायलर का तो उसमें क्लिक कर दीजिए क्लिक करने बाद आक पास कुछ ऐसा अबल एंटरफस आएगा तो इसको आपको इस वीडियो को रोक के भी देख सकते हो यहां पर जैसे ही अपलिकेशन के लिए एनेबल होगा तो यहां पर पहले जाओ आप्षिन हो यहां पर दिखा रहा है डीफॉल्ट फोन एप्ष जो आपको वह दिखा दूँगा तो यहां पर आपको नया वाले डाइलर जो आपनी इंस्टॉल किया इसको यहां पर on कर दिएगा कुछ ऐसा वाला दिखेगा आपको यहां पर तो इसको आपको यहां पर true form में क्लिक करके set as default कर दिना है उसके बाद आपको देख रहे हो यहां पर दो जॉप्षन है वो अलेडी green tick mark हो गया है उसको second जॉप्षन है permissions तो यहां पर permissions में जाके आप आपको allow कर देना है सेट में जाओगे उसके बाद यहां पर जाके allow कर दो तो यह वाला जो है वह भी green tick mark हो जाएगा उसको यहां पर आपको यहां पर कुछ ऐसा वाला इंटरफेस देखने को मिलेगा जहां पर आपको बताया गया कि चार आपको एनवेल करना पड़ेगा य इसको बाद डिस्प्ले पॉप आप विंडो इसको बाद लॉक स्कीन नोटिफिकेशन इसको बाद आपको चार आप्सेन मुझे एनवेल करना पड़ेगा तो इसमें यहां पर ओकी क्लिक करूंगा उसको बाद यहां पर आपको दिखने को मिलेगा पहले यह एप्लिकेशन यहां पर अपन हो जाएगा यहां पर आपको पहलो आपसेन ऐसे क्लिक करेंगे और यहां पर डिस्प्लेइर अ जेके आपर सारा फशान ने जीडरें आपको जेए हम करना शुरू कर देगा लेकिन यहां पर अभी बीक्रेंग नहीं हुआ यह भी default application में set हुआ है और यहां पर आप इसको phone dialer की सबसे यूज कर सकते हो तो चलिए यहां पर मैं दिखा आपको call करने के बाद interface कैसा होता है यहां पर आपको recording button देखने को नहीं मिल रहा है यहां पर recording नहीं कर सकते कोई भी कोई करने के बाद आपको देखने को मिलेगा call recording option अपर इनेवल करने के बाद आपको यहां पर बने करने के आपको बताएगा enable और डब्लू ये भी सिलेट कर सकते हो आपको हिसाब से सैंपल रेट भी सिलेश करते हो मतलब इसका फ्रिक्वेंसी होगा स्कावन को वह भी कितना होगा यहां पर यहां पर दिया गया है तो यहां पर इंकमिंग और आपट गोइंग कॉल्स यहां पर स्पीकर के पासे आपको रेकॉर्ड वाला ओप्शन देखने को मिल रहा है दिख सकते हैं यहां पर यहां पर डाइरेक्ली आप रेकॉर्ड कर सकते हो लेकिन रिकॉर्ड करना अभी भी पॉसिबिल नहीं है जैसे आप यहां पर क्लीक करोगे आपको यहां पर एक्से दिखने को मिलेगा तिस notification को आपको agree करके उसके बाद यहां पर ok को क्लिक करना पड़ेगा तो यह जो है already enable हो जाएगा तो यहां पर enable हो गया है already अभी यहां पर अगर आप call recording करो गया तो आपका call recording आराम से हो जाएगा अभी सारा काम complete हो गया अभी मैं आपको दिखाता हूँ कैसे call recording करना है तो guys यहां पर अभी इसको open कर लेते हैं और देखते हैं यहां पर कैसे call recording होता है तो यहां पर यहां पर इस जो इंटर्फीर से already on हो गया है और यहां पर आपका जो मतलब dialer है यह default dialer हो जुका है तो यहां पर Google dialer है यहां पर काम नहीं करने वाला है तो यहां पर जैसे में call करता हूँ जैसे में यहां पर call कर देता हूँ तो due complaint number में call लग गये हैं यहां पर इसको speaker में डालता हूँ अन हो गया है recording बल ऑप्षेन चलोगा तो यहां पर कोई भी announcement देखने को नहीं मिला है यहां पर off भी करट दूँगा कोई भी announcement आपको देखने को नहीं मिला है तो ऐसे आपको call recording easily करना है पर आगर आपको सुनना है call recording मैं आपको सुना भी दाओं ताकि आपके मन में कोई confusion ना रहे तो यहाँ पार जैसे यहाँ फाइल मेनेजर में जाओगे उसके बाद यहाँ पर म्यूजिक में चले जाओ उसको पहला जो नंबर है उसको क्लिक करो तो आपका कर सकते हो बहुत एजसे आप इस अप्लिकेशन की वह जो जाएक घ्रेट कर सकते हो और उसके साथ-साथ किसी का भी कौल आप अराम से रिकॉर्ड कर सकते हो विधाउट एनी अनॉंस्मेंट तो गाइस अगर वीडिया आपको अच्छा लागत जाएक जारू करना उसके साथ-स चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना और बेल आइकन को भी ओन कर लेना क्योंकि यहाँ पर जब भी वीडियो लागूंगा आपको पहले नोटिफिकेशन चला जाएगा चले गाज इस वीडियो के लिए से इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तक्ताल विदा थैंक् हमना में ओिए स्टाइब कर रखना जार जाएब को भी बात्रा जाला झाला झाला जाएब कर दो से लिए में यहाँ कर से लिए से लिए में डिए बात्रान जाला जाब वाक हैं